आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप एक दरोगा बन सकते हैं। जी हाँ गाइस, काफ़ी स्टूडेंट्स को ये पता ही नहीं होता है कि दरोगा बनने के लिए कौन सी पढ़ाई करनी होती है, दरोगा बनने के लिए कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, दरोगा बनने के लिए कितनी हाइट चाहिए होती है और उसके लिए कितनी उम्र चाहिए होती है। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट हैं और दरोगा बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप दरोगा बनने की पूरी प्रोसेस के बारे में जानेंगे, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट लेना ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स को ये आइडिया ही नहीं होता कि हमें साइंस लेना चाहिए, आर्ट लेना चाहिए या फिर बायोलॉजी लेना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि विभाग द्वारा ऐसा कोई भी सब्जेक्ट अभी निर्धारित नहीं किया है। आप चाहे जो आपका मन है, आप जिसमें भी ज़्यादा कंफर्टेबल हैं वो आप सब्जेक्ट ले सकते हैं। तो इसमें दरोगा बनने के लिए आपको कोई भी ऐसा सब्जेक्ट रिक्वायर नहीं बताया गया है, तो आप अपने हिसाब से चॉइस कर सकते हैं। तो हम अब कह सकते हैं कि आपने जिस भी सब्जेक्ट से पढ़ाई की होगी आप फिर भी दरोगा बन सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि आपको दरोगा बनने के लिए किस क्लास तक पढ़ाई करना जरूरी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दरोगा बनने के लिए आपको ग्रेजुएशन करना अनिवार्य है। अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप दरोगा नहीं बन सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि दरोगा बनने के लिए ग्रेजुएशन में भी क्या-क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपका सिर्फ ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। इसमें कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप बीएससी किए हुए हैं या बीकॉम किए हुए हैं या बीए किए हुए हैं, जो भी आप किए हुए हैं, बस आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, आपका कोई भी सब्जेक्ट होना चाहिए, नो इशू, इसमें कोई भी चीज़ मैटर नहीं करती है, बस आपका किसी भी सब्जेक्ट से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। तो अब हमने बात कर ली कि आपका ग्रेजुएशन तो कंप्लीट हो चुका है, तो अब आपके लिए क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ेंगी दरोगा बनने के लिए। तो सबसे पहले आपको जैसे ही वैकेंसी आती है तो आपको अप्लाई कर देना है। उसके बाद गाइस आपको उसमें एग्जाम देना होगा, फिर उसके बाद आपको रिटर्न जो टेस्ट होता है वो देना पड़ेगा। फिर आपका एक फिजिकल टेस्ट होता है जिसमें आपकी लंबाई, जिसमें आपकी हाइट और आपका चेस्ट, सारी चीज़ें फिजिकल टेस्ट के अंदर आती हैं, वो चेक की जाएंगी। उसके बाद आपका गाइस सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात करते हैं कि वैकेंसी आएंगी तो वैकेंसी कहाँ पर हम देखेंगे। तो सबसे बड़ा जो मुद्दा होता है, काफ़ी जो स्टूडेंट्स गांव से हैं, काफ़ी जो जिनके पास कोई सुविधाएं नहीं होती हैं, तो उनको वैकेंसी के बारे में पता ही नहीं चल पाता है। तो चलिए पहले जानते हैं कि वैकेंसी कहाँ देखेंगे। तो वैकेंसी देखने के लिए आपको सिंपल एक वेबसाइट है, सरकारी रिजल्ट फाइंड्स डॉट कॉम।
इस वेबसाइट पे आपको आ जाना है। इसका लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन होता है कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है, तो वहां से आप जाकर इस वेबसाइट को डेली रिफ्रेश करके देखते रहिएगा। जो भी वैकेंसी, जो भी सरकारी गवर्नमेंट से रिलेटेड वैकेंसी होती हैं यहाँ पर दी गई होती हैं, तो इस वेबसाइट को मस्ट चेक कीजिएगा। तो दोस्तों अभी तक हमने जाना कि daroga banne ke liye पढ़ाई कितनी चाहिए और कैसे इसका सिलेक्शन होगा। चलिए अब जानते हैं ग्रेजुएशन में कितने मार्क्स की जरूरत होती होगी, क्योंकि काफी लोगों का अभी भी मन में डाउट होगा, चलो हमने ग्रेजुएशन तो कर लिया है लेकिन इसमें मार्किंग कितना चाहिए, कितने परसेंट हमारे ग्रेजुएशन में नंबर होना चाहिए, तब हम daroga में जाके सिलेक्शन हो सकता है। तो दोस्तों इसमें आपको कोई भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें आपका कितने भी परसेंट मार्क्स हो आपका सिलेक्शन हो सकता है। क्योंकि daroga banne ke liye जो सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है वो आपका होता है फिजिकल टेस्ट और रिटन टेस्ट। तो चलिए अब जानते हैं आपको इसके लिए तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि आपने सारी जानकारी तो ले ली, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इसके लिए तैयारी कैसे करें, क्योंकि जो इसका रिटन टेस्ट होगा वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो रिटन टेस्ट के लिए तैयारी कैसे करें, जी हाँ गाइस, तो रिटन टेस्ट की तैयारी करने के लिए सबसे पहले आपको अपने कोई भी मित्र हैं या कोई भी आपके आस पड़ोस जिसने daroga banne ke liye एग्जाम दिया है उनसे वो एग्जाम पेपर्स कलेक्ट कर लेने हैं, क्योंकि वही जो पेपर्स हैं उनमें वो सारे क्वेश्चंस को चेक करना है। जितने भी पुराने पेपर्स हैं उनके सारे क्वेश्चंस को चेक करना है कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं, किस टाइप का syllabus आता है, वो सारे syllabus आपको चेक करना है। उसी हिसाब से आप अपने क्वेश्चंस को तैयार करते रहें। इसके बाद गाइस साथ ही साथ अपनी दौड़ को भी करते रहें, क्योंकि दौड़ भी इसमें जो फिजिकल टेस्ट होगा उसमें आपकी दौड़ भी मैटर करती है। चलिए जानते हैं कि फिजिकल टेस्ट होगा तो उसमें हाइट कितनी चाहिए। तो हाइट के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेल हैं तो आपको एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर यानी कि पाँच पॉइंट इक्यावन फुट चाहिए, जिसमें आपका 79 से 84 आपका चेस्ट होना चाहिए। चलिए बात करते हैं अगर आप फीमेल हैं तो फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर और 4.99 फुट का आपको फीमेल जो है उनकी लंबाई चाहिए होगी। उसके बाद गाइस आता है आपकी उम्र। तो आपको अगर daroga बनना है तो आपकी उम्र 21 से 28 साल के बीच में होनी चाहिए। दौड़ जो है वो मेल की 4.8 यानी कि 4.8 किलोमीटर सिर्फ 28 मिनट में आपको दौड़ करनी होगी। अगर आप फीमेल हैं तो आपको 2.4 किलोमीटर आपको 16 मिनट में दौड़ निकालनी होगी, तब जाके आपका फिजिकल टेस्ट पास होगा। साथ ही साथ गाइस आपको बता दें, जैसे ही वैकेंसी आए उनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर चेक करें, क्योंकि हर जिले के अनुसार, हर स्टेट के अनुसार ये जानकारी थोड़ी बहुत उन्नीस बीस हो सकती है। चलिए शॉर्ट में जानते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या ज़रूरतें होती हैं। तो सबसे पहले आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा, रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद गाइस ट्रेनिंग होगी। उसके बाद गाइस अगर आप इन सारी चीज़ों को पार कर लेते हैं, इन सभी चीज़ों में आप निकाल ले जाते हैं, तो आपकी ज्वाइनिंग कंप्लीट हो जाएगी और आप एक daroga बन जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं गाइस आपको daroga banne की ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को अभी की अभी लाइक कर दीजिएगा और अगर आपका कोई फ्रेंड है जो daroga बनना चाहता है उसको भी ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ आप हमें ज़रूर बताएं कि आप अभी कौन से स्टेट से हैं, जिस भी स्टेट से हैं वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।